नमस्कार फ्रेंड, बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे चैनल mamtavlogsss में। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग होंगे। मेरे ब्लॉग की शुरुआत हो रही है दोपहर के साढ़े तीन बजे से और यहाँ पर जो भी मेरा काम धाम था ना, कटिंग थी, वो मैंने कंप्लीट कर ली है। दिन का जो काम था उसका वीडियो मैंने आपके साथ में पिछली बार शेयर किया था, अगर आपने नहीं देखा होगा तो प्लीज़ जाके देखिएगा। तो उसी के बाद का ये वीडियो है। वीडियो एक बार में बहुत लंबा हो जाता तो मैंने यहाँ पर दो पार्ट में उसको शेयर किया है। तो मेहंदी वगैरह मैंने लगाई थी, बाल वगैरह धुल लिया और उसके बाद में मुझे थोड़ी सी कटिंग करनी थी ब्लाउज़ की, जो कि आप यहाँ पर देख रहे हैं मैंने कटिंग करके मशीन पे रख लिए हैं। पानी लेके आई हूँ क्योंकि बहुत देर से मुझे प्यास लग रही थी, तो फिर मैं पूरी बोतल ही उठा के ले आई। तो यहाँ पर मैंने लगभग दो ग्लास यहाँ पर पानी पी लिया है। और अब मुझे जो छोटे-छोटे कपड़े जो रह गए थे, कुछ ब्लाउज़ कटिंग में था, मतलब स्टिचिंग में था, तो वो मैं यहाँ पर कंप्लीट करूँगी। और ये जो मैंने दो ब्लाउज़ कट किए हैं इनको भी मुझे स्टिच करना है, तो अभी इनको रखती हूँ मैं एक साइड में। जो थोड़ा-थोड़ा काम रह गया उसको मैं कंप्लीट करने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा आप मेरा वीडियो कहाँ से देख रहे हो और मेरा वीडियो आपको कैसा लगता है। सब्सक्राइब करते टाइम बेल का नोटिफिकेशन और को क्लिक करना मत भूलिएगा, जिससे कि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो ये ब्लाउज़ जो है ये थोड़ा सा यहाँ पर रह गया था बाकी, मतलब चार ब्लाउज़ जो देने थे कस्टमर को, तो तीन ही मैं कंप्लीट कर पाई थी जिस दिन मेरी मोटर ख़राब हो गई थी। तो एक ब्लाउज़ रह गया था, तो वो बोले हम ठीक है बाद में लेके जाएंगे। तो वही है ना कि बाद का काम तो फिर बाद का ही होता है। तो ये ब्लाउज़ में स्लीव अटैच करना रह गया था, तो फिर मैंने सोचा जब वो लेके नहीं जाएंगे तो फिर मैं इसको अभी क्या करूँ तैयार करके, तो मैंने इतना ही छोड़ दिया था। और इसमें केवल स्टिच करनी थी, इसमें स्लीव अटैच करनी थी और हुकाई करने थे, तो इतना ही काम इसमें रह गया, तो वही काम रह गया था। तो अभी मैंने यहाँ पर इसको निकाल के रख लिया है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर कटिंग की, कटिंग का वीडियो शूट किया और उसके बाद में जो थोड़ा बहुत सामान था उसको मैंने यहाँ पर सेट किया और अब मैं लेके बैठ गई हूँ इन कपड़ों को। तो मुझे इसको कंप्लीट करना है। उसके बाद में एक सूट और है, वो थोड़ा सा स्लीव में उसके टाइट हो रही है, तो फिर मैं उसको ठीक करूँगी। और अगर टाइम बचता है फिर उसके बाद में जो मैंने कटिंग करके रखी है तो उसका भी मुझे वीडियो शूट करना है। तो यही रहता है कि जब मुझे वीडियो शूट करना होता है ना, तो फिर मेरी जो सिलाई होती है वो उसी तरह से रह जाती है और इसीलिए मेरा काम थोड़ा सा और भी लेट हो जाता है। नॉर्मली अगर हमें कटिंग करनी होती है तो हम फटाफट से कटिंग करते हैं और फिर उसको स्टिच कर देते हैं, लेकिन जब वीडियो बनाना होता है तो उसमें भी हमें थोड़ा सा ध्यान देना होता है और प्रॉपर तरीके से हर एक बात स्टेप बाय स्टेप में बतानी होती है, समझानी होती है, जिस वजह से वीडियो बनाने की वजह से भी हमारा थोड़ा सा टाइम वहाँ पर चला जाता है। तो इसीलिए जो कटिंग मुझे आज सुबह ही मैंने कपड़े निकाल के रखे थे, लेकिन सुबह से लेके दोपहर तक मेरा इसी तरह से अपने ही घरेलू काम में ही टाइम पूरा निकल गया। और यहाँ पर ढाई से तीन बज गए, लगभग ढाई बजे तो मैं नहा के निपटी हूँ और बालों में मेहंदी वगैरह लगाई थी, तो उसी में इतना टाइम हो जाता है। काम इतना बढ़ जाता है कि हमें खुद के लिए टाइम भी नहीं मिल पाता है, लेकिन काम के साथ साथ हमें खुद के लिए भी टाइम निकालना है। और यहाँ पर फाइनली मैंने डेढ़ महीने के बाद में मेहंदी लगाई है और अब जाके मैंने यहाँ पर कपड़े जो है वो कटिंग की है, उसका वीडियो शूट किया और अब मैं यहाँ पर स्टिच करने बैठी हूँ। लेकिन अभी भी स्टिच के साथ ही मुझे इसकी भी वीडियो बनानी है, तो इसलिए अभी जो छोटा मोटा काम है वो मैं यहाँ पर कंप्लीट कर ले रही हूँ और उसके बाद में मैं इसको सिलूँगी। जो कपड़े मैंने कटिंग किए हैं, दो ब्लाउज़ हैं, और दोनों ही ब्लाउज़ हमारे प्रिंस कट के साथ में है, डीप नेक है और साथ ही साथ बैक हुक में है। तो ये सारी चीज़ें होती है ना, जब हम किसी चीज़ को डिटेल में बताते हैं, डिटेल में कोई काम करते हैं तो उसके लिए हमें प्रॉपर टाइम भी चाहिए होता है, अपने लिए भी टाइम चाहिए होता है और साथ ही साथ अगर हम चैनल पर वीडियो अपलोड कर रहे हैं तो वहाँ पर भी हमें डिटेल में बतानी होती है। तो हर एक चीज़ के लिए टाइम लगता है, घर का काम हो या फिर अपना पर्सनल लाइफ हो या फिर खुद की केयर करना हो या फिर किसी काम को ऑपरेट करना हो। यहाँ पर हम बुटीक भी ऑपरेट कर रहे हैं, दुकान को भी चला रहे हैं, दो दो मेरे चैनल हैं और इन सारे के साथ में अगर मैं खुद के लिए टाइम निकाल पा रही हूँ तो ये सबसे बड़ी बात होती है। लेकिन सभी काम को हमें mannage करके चलना है। इस ब्लाउज में यहाँ पर मैंने इसकी तुरपाई भी कर दी है और इसमें हुकाई करने के बाद में स्लीव अटैच करके इसको रख दिया है। और जो दूसरा सूट जो मैं आपको बता रही कि थोड़ा सा वो टाइट है, वो किसी और ने सिला था, बिगनर्स ने सिला है। नए नए जब कोई सीखते हैं ना, मेरे पास के ही हैं तो मेरे पास इसी तरह के आ रहे हैं। अभी मैं भी उन बिगनर्स को ये ये बोल के डिमोटिवेट नहीं करना चाहती हूँ कि तुमसे नहीं होगा, तो मैं उनको इनकरेज कर रही हूँ और उनको मैं यही बोलती हूँ कि ठीक है तुम सिलो, कोई भी चीज़ अगर तुमसे नहीं आती है तो तुम मेरे से पूछ सकते हो, या फिर कुछ कमी होती है तो मुझसे जितना पॉसिबल होगा मैं उसको बताने की कोशिश करूँगी, समझाने की कोशिश करूँगी। तो ये बिगनर्स ने ही सिला है और वहाँ पर थोड़ी सी कमी रह गई है। स्लीव को जहाँ से उन्होंने उसकी फिटिंग की है तो उनको फिटिंग करने में दिक्कत आ रही है, जिस वजह से वहाँ पर वो आर्म होल की साइड से टाइट हो गया है। तो वही है कि देखिए मेरे से जितना हो पाएगा आज की डेट में अगर मैं थोड़ी सी उनकी हेल्प कर देती हूँ तो उनके लिए बहुत बड़ी बात होगी और वो अच्छे से अपने काम को कर पाएंगे, थोड़ा सा उनके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा। और कभी-कभी जब हम खुद शुरू में सीख रहे थे ना तो कुछ छोटी-छोटी चीज़ें होती है जो हमें नहीं आती थी और हमें ये लगता था कि अगर थोड़ा सा भी कोई हमें बता देगा ना तो हमारे लिए बहुत मोटिवेशन होगा। तो मैं उन चीज़ों से फेस करके यहाँ तक आई हूँ, तो मुझे पता है कि हाँ, जब कोई नया कोई काम सीखता है, नए किसी काम को करता है तो उसके मन में एक डर होता है और वो डर की वजह से उस काम को नहीं कर पाता है। लेकिन अगर कोई ये कह देना कि ठीक है तुम करो, कुछ कमी होगी तो हम बता देंगे, तो उनके लिए वो एक बहुत बड़ी बात होती है। तो मैं उस चीज़ को फील करती हूँ और मैं इसीलिए उनसे बोलती हूँ कि लड़कियाँ हैं, नए नए सीख रही हैं, नया नया उनको काम है और कहीं ना कहीं जब कुछ हैवी साइज़ में होता है या स्मॉल साइज़ में होता है तो उनको उस चीज़ में दिक्कत फेस करनी पड़ती है। तो मैं यहाँ पर उस काम को उन्हें इनकरेज करने के लिए जितना भी मेरे से पॉसिबल होता है मैं कर देती हूँ। बात यहाँ पैसे की नहीं है, देखिए मैं अगर कुछ काम को कर रही हूँ तो जाहिर सी बात है पैसे तो मैं लूँगी, लेकिन हाँ ये है कि उनको जो मोटिवेशन मिलेगा अपने टाइम से, अपने काम से, उनके लिए टाइम निकाल के उनको ये करके दे रही हूँ, तो इस वजह से मेरा भी जो काम है वो रह जाता है। तो अब देखिए मैंने अभी यहाँ पर केवल एक ब्लाउज़ जो था मेरा अधूरा था उसको कंप्लीट किया और इस ब्लाउज़ को मैंने ऑल्टर किया है, इस पर तुरपाई कर रही हूँ। जो पीछे गले पे पाइपिंग लगाई थी उस पर भी झोल आ रही थी तो मुझे दोबारा से निकाल के उसको यहाँ पर लगाना पड़ा है। आर्म होल की साइड से उसको थोड़ा सा फिटिंग करने के बाद में फिर मुझे स्लीव दोबारा से लगानी पड़ी है। तो यहाँ पर पूरा जो टाइम था मेरा वो इसी तरह से चला गया है और देख सकते हैं आप अंधेरा हो गया है। जो मुझे ब्लाउज स्टिच करने थे वो अभी ऐसे के ऐसे ही रखे हैं, उनको मैं स्टिच नहीं कर पाई हूँ। और यही वजह है कि छोटे-छोटे काम जो लगते हैं हमें कि 10 से 5 मिनट का टाइम लेते हैं, लेकिन नहीं, वो 10 से 5 मिनट का टाइम नहीं लेते हैं। जितनी देर में हम पुराने कपड़े को या फिर किसी भी कपड़े को ऑल्टर करते हैं ना, उतनी देर में हमारा नया कपड़ा आराम से सिल जाएगा। तो यहाँ देखिए इसको मैंने कंप्लीट कर दिया है और इसको रखती हूँ मैं एक साइड में और अभी मुझे बनाना है खाना। साथ ही साथ मेरे कपड़े हैं वो भी मेरे मशीन में डले हुए हैं, धुलना है तो ये तैयार हो चुका है। थोड़ी देर मैं यहाँ पे चला रही हूँ फ़ोन और आ गई हैं यहाँ पर मम्मी। तो अभी देखिए सारा जो दिन था मेरा वो इसी तरह से निकल गया है। अभी मेरे पास इतना टाइम तो नहीं है कि मैं जो ब्लाउज़ है उसको मैं स्टिच करूं और साथ ही साथ देखिए ये बात ये भी है कि यहाँ पर अभी लाइट की दिक्कत है, तो जब लाइट की दिक्कत हो जाती है तो हमारी वीडियो की जो क्वालिटी होती है वो नहीं बन पाती है। आ चुकी हूँ मैं यहाँ पर किचन में और बना रही हूँ मैं खाना। आज बना रही हूँ मैं बैंगन आलू की सब्ज़ी और बना रही हूँ रोटियाँ। थोड़े से दिन की रखी हुई है सब्ज़ी, तो फिर उसी से ही हमारा काम चल जाएगा। तो मैं अभी फटाफट से, मुझे यही लग रहा है कि फटाफट से मैं यहाँ पर खाना बना लूँ और उसके बाद में मुझे कपड़े भी धुलने हैं। टाइम यहाँ पर हो रहा है लगभग साढ़े आठ से पौने नौ बज चुके हैं और यहाँ पर देखिए मेरे लाइट जो है वो नहीं लगी हुई है। फ़ोन की लाइट मैंने यहाँ पर जला रखी है टॉर्च, और उसी से मैं खाना बना रही हूँ। क्योंकि क्या हुआ कि लगभग अभी कुछ टाइम पहले लाइट ख़राब हो गई थी तो मुझे बल्ब और होल्डर निकालना पड़ा था, जिस वजह से यहाँ से मैंने निकाल लिया था और मैं उसको नहीं लगा पाई थी। सब्जी रोटी मेरी यहाँ पर बन चुकी है और यहाँ पर देख सकते हैं आप कैसा पड़ा हुआ है सारा। आ चुकी हूँ मैं यहाँ पर खाना लेके और हम खाएंगे दुकान में ही बैठ के, क्योंकि कमरे में जो है ना इतनी गर्मी लग रही है, बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है। और जैसे ही मैं खाना लेके आई वैसे ही यहाँ पर मेरी फ्रेंड्स की कॉल आ गई, तो मैंने उनको बोला ठीक है अभी मैं आपको बाद में कॉल करती हूँ, अभी मैं खाना खा रही हूँ क्योंकि भूख लग रही है। टाइम यहाँ पर हो गया है लगभग साढ़े नौ और साढ़े नौ बजे मेरा जाके खाना यहाँ पर तैयार हुआ है। गर्मी इतनी सारी हो रही है, मन ही नहीं कर रहा है बिल्कुल भी कुछ करने का, लेकिन पापा बैठे हैं, पापा को आ रही है सुस्ती और मैं लगाती हूँ यहाँ पर फटाफट खाना। पानी की बोतल वगैरह लेके आई हूँ और यहाँ पर थालियाँ लेके आई हूँ। मम्मी के हाथ में चोट लगी है तो मम्मी नीचे साइड में बैठी हुई है, अभी आपको यहाँ पर दिखाई नहीं दे रही है। तो मैं फटाफट से खाना लगाती हूँ और फिर खाना खाती हूँ। फिर मुझे कपड़े धुलने हैं और टाइम देखिए यहाँ पर धीरे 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 लगभग यहाँ पर साढ़े नौ से पौने दस बज चुके हैं। मेरा बिजी शेड्यूल हो चुका है कि मुझे खुद समझ में नहीं आ रहा है कि मैं कब किस टाइम पर क्या काम करूँ। अभी वीडियो भी मुझे एडिट करना है और चैनल पर बुटीक वाले चैनल के लिए भी मुझे वीडियो एडिट करना है। टाइम यहाँ पर इतना ज़्यादा हो रहा है, कपड़े धुलूंगी कि फिर मैं और काम करूँगी। अभी यहाँ पर मैंने जो है अपना बुटीक की जो दुकान है वो यहाँ पर बंद नहीं किया है क्योंकि हम खाना खा लेंगे उसके बाद बंद करेंगे। यहाँ से थोड़ी सी हवा आती है तो फिर थोड़ा सा यहाँ पर आराम रहता है, तो हम लोग खाना खाते हैं यहाँ पर। पापा भी यहाँ पर नीचे ही बैठ गए हैं और हम सभी लोग नीचे बैठ के खाना खा रहे हैं क्योंकि नीचे बैठ के खाना खाने में जो तसल्ली होती है ना वो वैसे कहीं नहीं होती है। तो हम सभी लोग यहाँ पर नीचे बैठ के खाना खाते हैं। पानी की बोतल वगैरह है वो मैं सब रख ले रही हूँ। एक बोतल उठा के मैंने मम्मी को दे दी है क्योंकि उन्हें बार बार उठ के आना पड़ेगा। खाना हमने यहाँ पर खा लिया है और अब देखिए यहाँ पर मैं शॉप को अपने बढ़ा रही हूँ, या जो कपड़े हैंग करके रखे थे उन सभी को मैं इस तरह से निकाल ले रही हूँ। और निकालने के बाद में यहाँ पर काउंटर को हटाऊंगी, मशीन को इधर एक साइड में सेट करूंगी क्योंकि जगह कम है तो जगह की वजह से यही सारा चीज़ रहती है कि फिर दिन में लगाओ और फिर शाम को जब बंद करने का टाइम होता है तो फिर हमें हटानी पड़ती है। तो यहाँ पर देखिए मैंने शॉप को बंद कर दिया है और बंद करने के बाद में अब चलती हूँ मैं यहाँ पर छत पे चलती हूँ कपड़े धुलने के लिए, क्योंकि जो मेरी वॉशिंग मशीन है वो छत पे ही रखी है, नीचे इतनी जगह नहीं है। तो मेरा जो बाथरूम है वो ऊपर छत पे ही बना हुआ है। तो अब चलते हैं हम जल्दी से काउंटर को यहाँ पर बढ़ाते हैं आगे की तरफ और गेट को बंद करते हैं और उसके बाद में कपड़े धुलूंगी। तो कपड़े भी मेरे काफ़ी सारे इकट्ठे हो गए हैं, जबकि क्योंकि मुझे दो दिन से टाइम नहीं मिल पा रहा था कपड़े धुलने का, तो मैंने सुबह ही कपड़े यहाँ पर डाल दिए थे। तो देखिए कपड़े मेरे यहाँ पर इस तरह से मशीन चल रही थी और अब मैं यहाँ पर इसको स्पिन करूँगी। तो कपड़े कई सारे हो चुके हैं और किसमें कुछ साड़ियाँ भी हैं जो कि सारे एक दूसरे में लिपट गए हैं और मुझे इनको एक एक करके निकाल रही हूँ तो मुझे और ज़्यादा दिक्कत लग रही है। तो अभी फ़िलहाल जल्दी जल्दी का जो काम होता है मेरा ऐसे ही रहता है। मेरा हर काम जो होता है वो थोड़ा जल्दी जल्दी का रहता है, फास्ट का रहता है। अभी धीरे धीरे काम करूँगी तो फिर मैं अपने काम को कर ही नहीं पाऊँगी। अभी ये देखिए चाहे घर हो या फिर हमारा बुटीक हो या फिर हमारी पर्सनल लाइफ हो, हर चीज़ में टाइम लगता है, हर काम को करने में टाइम लगता है। और ये छोटी छोटी चीज़ें जो होती है ना, डेली यूज़ की जो चीज़ें होती हैं, कपड़े हैं, बर्तन हैं, साफ़ सफाई है, तो एक बार को हमें डेली की जो सफाई है वो तो करनी ही होती है और जो कभी-कभी की होती है वो हम हफ्ते में एक दिन कर सकते हैं। तो काम को सभी कुछ को mannage करना होता है। और मेरी मम्मी की तबीयत ख़राब होने की वजह से मेरे पे काम जो है वो सिर्फ खाने का यहाँ पर बढ़ गया है और खाने के बढ़ने की वजह से और भी ज़्यादा जो टाइम है वो मेरा बढ़ गया है। तो ऐसा ही रहता है और हमें बच्चों के लिए भी टाइम निकालना होता है, खुद के लिए भी टाइम निकालना होता है और अपने लिए तो टाइम हम निकाल ही नहीं पाते, पर खासकर मैं तो निकाल ही नहीं पाती हूँ। और अभी मैंने बस यही सोचा है कि मैं इन कामों को करते करते जो मेरे सिलाई का है वो थोड़ा सा जो सिंपल कपड़े हैं वो मैं लेना बंद कर दूँ और सिंपल कपड़े जब लेना बंद कर दूँगी तो फिर मेरे लिए खुद के लिए भी टाइम बचेगा, क्योंकि सिंपल कपड़े में हमें इतना पैसा नहीं मिल पाता है और फिर हमारा टाइम तो उतना लगता ही है। डिज़ाइनर के साथ साथ हमारे लिए एक बेनिफिट ये होता है कि हमारे लिए वीडियो बनाने के लिए भी एक टॉपिक मिल जाता है और थोड़ा सा उसमें पैसा भी अच्छा मिल जाता है। तो मैं तो अभी यही सोचने वाली हूँ, मतलब यही सोच रही हूँ और यही प्लान मैंने किया है कि डिज़ाइनर कपड़े ही लूँगी अगर कोई कस्टमर सिलवाते हैं, और अगर सिंपल कपड़े आते हैं तो मैं नहीं लूँगी। उससे मेरे टाइम की बचत होगी और जो टाइम मैं यहाँ पर इन्वेस्ट कर रही हूँ वो टाइम मैं खुद के लिए पर्सनली यूज़ कर पाऊँगी। तो मेरे लिए खुद के लिए टाइम ही नहीं बच पाता है। तो किस तरह से मैं अपना काम करती हूँ और कपड़े धुलने के लिए मैंने इसीलिए मशीन ली थी क्योंकि इतना टाइम मेरे पास नहीं हो पाता है कि मैं बैठ के आराम से कपड़े धुलूँ। ऐसा नहीं है कि मैं अकेली हूँ तो मुझे इतना दिक्कत रहे, नहीं, इतनी दिक्कत नहीं है। लेकिन जब हमारे कपड़े बेडशीट वगैरह या फिर हमारे हैवी कपड़े जब हो जाते हैं और ख़ासकर सर्दियों में, तो इतना टाइम खुद के लिए भी लेना होता है और कपड़े सूखने में भी टाइम लगता है और बड़े-बड़े कपड़े होते हैं उसको धुलने में भी टाइम लगता है। तो यहाँ पर मेरे जो कपड़े थे वो यहाँ पर दो बार में धुले हैं, एक बार स्पिन करके मैंने निकाल लिए और अब इन कपड़ों को मैं सब रात में ही डाल दूंगी छत पे, रस्सी पे और दीवार पे डाल दूंगी, जिससे कि ये सूख भी जाएंगे और दिन में जो धूप की दिक्कत रहती है, कलर फैट हो जाता है या फिर आ, मैं भूल जाती हूँ कपड़े उठाना, तो खासकर इस वजह से मैं और कपड़े शाम को धुलती हूँ, दिन में नहीं धुल के डालती हूँ। तो आज का ब्लॉग आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पूरा दिन का शेड्यूल मैंने आपके साथ में दो पार्ट में शेयर किया है। दिन का जो पहला ब्लॉग था वो मैंने सुबह से लेके आपको दोपहर ढाई बजे तक का शेयर किया था और यहाँ पर तीन बजे से मैंने आपके साथ में अब लगभग रात के साढ़े दस से ग्यारह बज जाएंगे मुझे वीडियो को ख़त्म करते करते, क्योंकि अभी मैं यहाँ पर कपड़े धुल रही हूँ। कपड़े धुलने के बाद में इनको स्पिन करके कपड़ों को सूखने के लिए डालना है, उसके बाद में मशीन को साफ़ करना है और फिर यहाँ की साफ़ सफाई करके फिर मैं नीचे जाऊँगी। अभी दूध वगैरह भी गर्म करना है और दूध वगैरह गर्म करने के बाद में फिर मुझे वीडियो भी एडिट करना है। वीडियो एडिट करने के बाद में तब जाके मुझे कहीं पे आराम मिलेगा और इसी तरह से मेरा पूरा शेड्यूल रहता है। सोने में मुझे लगभग रात के 11 से 12 बज जाते हैं और सुबह भी मैं सोचती हूँ कि चलो ठीक है जल्दी उठूँगी जल्दी उठूँगी, तो दिन भर मशीन पे बैठने के बाद में इतना वो नहीं होता है बॉडी में एनर्जी कि हम सुबह को आराम से जल्दी उठ पाएँ। और मेरे साथ में एक रीज़न ये भी है, अगर देखिए कोई मजबूरी होती तो फिर शायद मुझे उठना भी पड़ता, लेकिन मेरे साथ में ऐसा है कि कोई स्कूल जाने वाला नहीं है, कोई जॉब पे जाने वाला नहीं है। लेकिन हाँ, जिन लेडीज़ के साथ में ये दिक्कत होती है, महिलाओं के साथ में ये दिक्कत होती है ना कि उनकी फैमिली में सुबह जल्दी जाना होता है, स्कूल जाना होता है, तो पाँच से छः बजे उनको उठना ज़रूरी हो जाता है। कपड़े यहाँ पर धुल चुके हैं और अब चलते हैं हम नीचे की साइड में। और आ चुकी हूँ मैं दुकान पे, मम्मी यहाँ पर बैठ के मेरा इंतज़ार कर रही थी। अब चल रही हूँ मैं कमरे में क्योंकि मम्मी के लिए दूध भी गर्म करके देना है और अभी मम्मी ने दवाई नहीं खाई है, तो दूध गर्म करती हूँ और दवाई देती हूँ मम्मी को। यहाँ पर लाइट ऑफ करती हूँ और यहाँ पर मैंने केटल में ही यहाँ पर दूध रख लिया है, जिसको यहाँ पर मैं गर्म कर ले रही हूँ, क्योंकि दिन में जब दूध आता है ना, दिन में गर्म नहीं करती हूँ, मैं उठा के फ्रिज में रख देती हूँ। तो अभी उसी दूध को मैं यहाँ पर गर्म कर ले रही हूँ। मम्मी को दवाई वगैरह देने के बाद में यहाँ पर मैं थोड़ी देर के लिए जो दूध है वो भी मैं यहाँ पर खुद भी लेती हूँ। कपड़े यहाँ पर मैंने चेंज किए हैं क्योंकि दिन भर कपड़े पहन पहन के यहाँ पर बिल्कुल बॉडी जो होती है वो कस जाती है, तो यहाँ पर मैंने नाइटी डाल ली है। अब थोड़ी देर में बैठ के आराम करूँगी, वीडियो को एडिट करूँगी और इसी तरह से मेरा पूरा दिन जो है वो निकल गया। रात के यहाँ पर साढ़े दस से पौने ग्यारह बज ही जाएंगे धीरे धीरे। और तो अभी का वीडियो जो है मैं यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप अपना टाइम कैसे mannage करते हैं मेरे साथ में शेयर कीजिएगा। और अगर कुछ सवाल या सुझाव हो या कुछ कमी आपको लगती है मेरे वीडियो में तो आप कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। और इसी के साथ मेरा वीडियो यहाँ पर एंड होता है। टाइम यहाँ पर लगभग ऐसे ही हो गया है। वीडियो के साथ साथ यहाँ पर थोड़ा सा जो अपनी पर्सनल लाइफ होती है, फ्रेंड्स हैं हमारे, रिलेटिव हैं, उनके भी कॉल या मैसेज आते रहते हैं, तो इसी टाइम पे मुझे टाइम मिल पाता है उनसे कॉल करने का, बात करने का। Bye bye.